नमस्कार सभी को, मैं मैंत्तु केवट मैं आज आपको इस वीडियो में संख्या का वर्ग निकालना बता रहा हूँ तो देखिए मैंने यहाँ जो संख्याएं लिखा है इन संख्याओं को इकाई यंग पर पांच है सबके और जब इकाई यंग पर पांच होता है तो उन संख्याओं का हम वर्ग किस तरह से जल्दी से निकाल सकते हैं यह मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ हमें करना क्या है इकाई यंग की संख्या का वर्ग हम सभी जानते हैं जैसे पांच का वर्ग देखिए पचीस होता है यहां भी हमें पांच का वर्ग ग्यात है पांच का वर्ग पचीस होता है और एक के बाद अगली आने वाली शंख्याद दो है दो का एक में हम गुड़ा कर देंगे दो का एक में गुड़ा कर देंगे तो दो एकम दो आता है इसके बाद हम दो लिखती है यह हो गया दो सो पचीस पंदरा का वर्ग है अब हमें पचीस का वर्ग निकालना है पांच का वर्ग हमें ग्यात है कि पांच का वर्ग पचीस आता है और दो के बाद तीन आता है तो तीन में दो का हम गुड़ा कर देंगे दो का तीन में गुड़ा कर देंगे 6 आता है यहां हम 6 लिख दिए यह हो गया 625 का वर्ग 625 होता है 35 का वर्ग निकालने के लिए 5 का वर्ग हम निकाल के रख देंगे 3 है 3 से अगली संख्या क्या होती है 4 होती है तो 4 तियां 12 होता है इसके बाद हम लिख देंगे यहां 12 अर्थात 10 संख्या जो है उससे अगली सं का वर्ग हो गया इसके बाद हमें 45 का वर्ग निकालना है पांच का वर्ग 25 हो गया चार के बाद 5 आता है पांच का वर्ग 25 हो गया यह हो गया 2025 45 का वर्ग 55 का वर्ग निकालने के लिए 5 का 25 आता है 5 का वर्ग 25 होता है 5 के बाद 6 आता है 6 35 होता है 3025 यह 55 का वर्ग हो गया 65 का वर्ग निकालने के लिए 5 का वर्ग 25 होता है, 6 के बाद 7 आता, 7 शेंग 42 होता है, 4,225 ए 65 का वर्ग हो गया, 75 का वर्ग निकालने के लिए 5 का वर्ग 25 होता है, 7 के बाद 8 आता है, 7 अठे 56 होता है, 5,665 ए 75 का वर्ग हो गया, 85 का वर्ग निकालने के लिए देखिए 5 का 25 होता ह और आट के बाद नव आता है, आट नव बहत्तर होता है, 7,225 ये देखिए, 85 का वर्ग हो गया है, इसी तरह से एक संख्याय और है, जिसके इकाई यंग पर 5 आता है, 95 है, 95 का वर्ग निकालने के लिए 5 का 25 हो गया, और 9 के बाद 10 आता है, 10,9, 90 होता है, 9,025 ये 95 का वर्ग हो गया, इसी तरह से अगली संख्याय यदि हम 105 का वर्ग निकालेंगे, तो हमें इसी तरह से निकालना है, 5 का वर्ग 25 हो गया, 10 के बाद 11 आता है, 11,10 होता है, तो ये देखिए, ये 105 का वर्ग हो गया, इस तरह से बच्चों हमें इकाई यंक बर जब 5 हो, तो हमें वर्ग किस तरह से निकालते हैं, इस वीडियो के माध्धम से मैंने आपको जानकारी दिया, इसका वाचन मैं फिर आपको करके बता रहा हूं, देखिए, पाँच का वर्ग पचीस, पंदरा का वर्ग दोसो पचीस, पचीस का वर्ग छैसोपचीस, पैंतीस का वर्ग एक हजार दोसो पचीस, 45 का वर्ग 2025 55 का वर्ग 3025 65 का वर्ग 4225 75 का वर्ग 5625 85 का वर्ग 7225 95 का वर्ग 925 होता है और 105 का वर्ग 1125 होता है इस तरह से हमें बच्चों जिन संख्याओं पर 11 यंग है उसका वर्ग कैसे हम ग्याद करते हैं इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको बताया तो आप इस वीडियो के माध्यम से जिन संख्याओं के 11 यंग पर 25 होता है तो 5 का वर्ग लिखती जिए और 10 यंग जो भी है उससे अगली संख्या में उसका क्या करिए गुड़ा कर दीजिए गुड़ा करके वो संख्या वहां लिख दीजिए तो आपको उस संख्या का वर्ग प्राप्त हो जाता है तो आप मेरे इस वीडियो के मादेम से इकाई यंग पर आने वाली पांच इकाई यंग पर पांच सं करिए धन्यवाद सभी को मेरे आगे आने वाले वीडियो के लिए आप मेरे इस चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबाएं धन्यवाद सभी को